नमस्कार आप देख रहे हैं पहार टीवी और मैं हूँ आपके साथ इसमीदा पटवाद चले रुख करेंगे उत्राखन की तमाम बड़ी खबरों का लेकिन उसते पहले एक नजर आज की हैडलाइन्स पर समविदा आउट्सोर्च वाहन चालक संग नियावसरों पर घर के काम कराने का लगाया रूप सियंधामी को भीजा गया पर बिना प्रोटोकॉल अस्पताल का निरिक्षन करने पॉंचे स्वास्ते मंत्री डियम को भी नहीं लगी भनग ग्रेक अलेश में पिता ने सोते हुए बेटे पर किया कुलाडी से वार कालाद कम भी भाजपा नगर मंडल कंड प्याग ने कल मनाया काला दिवस्त कॉंग्रेस को जम कर खेरा अधिकांस छेत्रों में तेज धूप खिल रही है और तापमान में विवर्धी देखने को मिली है मदानी जिलों में चटक धूप खिलने से तापमान में 3-4 डिग्री सेल्सिस के प्रदी हुई है इसी बीच मौसम विभाग ने 26 जून यानि आज से प्रदेश में भारी बारिश का अनुमान लगाया है आज से प्रदेश में बरसाथ का क्रम तेज हो सकता है मई उत्राखर में मौसम विभाग ने 28-29 जून को मौनसून के दस्तक देने की उमीद चताई है इससे पहले ही आज से प्रदेश में वर्षा का क्रम तेज हो सकता है ऐसे में रुदरप्याग, चमोली, उत्तरकाशी, पिथोड़ागट, पागेश्वर जैसे जिलों के लोगों को बेहत साबधान रहने की जुरुरत दी है दरसले ही वो जिले हैं जाब बारिस और मौनसून सीजन में ज़्यादा बरबादी होती है मौसम विग्यान केंद्र के निदेशक, विक्रम सिंग के अनुसार, प्रदेश में शुक्रवार और शनिवार को आशिक बादल चाहिद रह सकते है इस दुरान परवर्दे शेत्रों में कहीं कहीं हलकी वर्षा हो सकती है इसके बाद रविवार से प्रदेश में वर्षा का करम देज हो सकता है 26 से कुमाओं में भारी वर्षा के जितावनी जारी की गई है स्वास्ते मंतरी डॉक्तर धांसिंग रावत आजकर अपने विदानसवाद छेत्र के भ्रमन पर है इस दुरान वो अपने छेत्र में स्वास्ते ववस्ताओं का हाल जान ने बिना प्रोटोकॉल के ही पहुंसते दिखाई दिये ऐसा कुछ ही कल देखने को मिला स्वास्ते मंतरी पीपीपी मोड पर चल रहे जुला स्पताल में ववस्ताओं का जायजा लेने पहुंचे जिसके जानकारे प्रसाशन को नहीं थी स्वास्ते मंतरी की ओचक निरिक्षन से प्रसाशन के हाथ पर फूली हुए दिखे आपको तारे की कैबिनेट मंतरी का ओचक निरिक्षन कब और कहा हो जाए ये किसी को भी पता नहीं होता है ऐसा ही ओचक निरिक्षन शनीवार सुबस्वास्ते मंतरी ने पौड़ी के जुला स्पताल में किया उन्होंने स्वास्ते ववस्ताओं के अलावा शिविर का भी जायजा लिया मैं स्वास्ते मंतरी इधन सिंग्रावद गिनर प्रोटोकॉल के ही पीपी भी मोर कर चल रहे है जुला स्पताल में वववस्ताओं का जायजा लेने पहुचे इतना ही नहीं के अबिलिट मंत्री के उचक निर्षिन के जानकाई डियम डॉक्टर विजय कुमार जोग्डंडे तक पो नहीं थी प्रद्वान मंत्री कारेले के उचक चीव मंगेश घिल्डियाल ने शनिवार को बद्रिनात पहुच के मास्टर प्रैन के तैस संच्वालित कारेओ को अस्तरे निर्मान कारियों में तेजी लाने की निर्देश थी उन्होंने कहा कि कहीं पर भी समस्या आ रही है तो उसका क्वरित समधान करे और अगामे सितंबर महिने तक पहले चरण के कारियों को पूरा किया जाए उपसचीव अपने निर्धारिक ब्रह्मन कारिकरों के तहर शनिवार को दोपहर साड़े बारा बजे बद्रिनाध धाम पहुंचे यहां मंदरी में भगवान बद्रिनाध के दर्शन और पूजा अरचना करने के बाद उपसचीव ने बद्रिनाध धाम में मास्टर प्रैन के थैर संचारित कारियों का स्रेन इरिक्षन किया इस दुरान उन्होंने नूप रोल और बी आरो बाइपास निर्माण जीलों का सौंदरे करन रिवर फ्रंट डेवलप्मेंट आदी निर्माण कारियों को देखा उन्होंने कहा कि सेश नेत्र जील और बद्री जील में पानी की वैकल्पी व्यवस्ता भी रखी जाए उपसजीव ने पहले चरण के कारियों को अगामी सितंबर तक पूरा करने पर जोर देते हुए सभी कारिदाई संस्ताओं को भेतर समन्वे के साथ कारे करने के निर्देश दिये समविदा आउट्सोर्स बाहन चौलक संग ने आरोप लगा है कि कई अधिकारी सरकारी बाहनों से अपने घर के लिए सबजी तक मंगा रहे हैं साथी संग चात्रमुक बिंदो पर इस सम्मद में एक ग्यापन मुख्यमंतरी पुषकर संग्धामी कोई बेचा है अब इस मामले में कॉंग्रेस प्रदेश परवक्ता गरीमा महरत दसोनी का वयान भी सामने आया है जिसमें उन्हें भाजपा के लोगों की दिक्कत यही है कि उनको सबकी गलती दिखाई पड़ती है सिर्फ अपनी गलती दिखाई नहीं पड़ती हद तो तब हो गई जब सरकारी वाहन के चालकों ने मुख्यमंतरी के जनता दर्वार में जाकर गुहार लगाई कि अफसरान और नेता उनसे अपने घर के काम करवा रहे हैं कोई सबजी लेने भेज रहा है तो कोई कुटे को घुमाने के लिए भेज रहा है ऐसे में मुख्यमंत्री इस सिकायत का कितना संग्यान लेंगे इन अफसरों और नेताओं के ऊपर कितनी गाज गिरेगी या कितनी कारवाई होगी ये तो भविशी के गर्म में है लेकिन भाजपा नेताओं को कम से कम अपनी सरकार के क्रिया कलापों पर और अपने गिरेबान में जहाकने की अब आदर डालेनी चाहिए खांपर विधाक मिश्कमार शर्मा ने खांपर विधान स्वा के आखरी गाउं जोगा वाला दल्ला वाला दाप की खेड़ा नाई वाला से गुजरने बाली सोलानी नदी के तटबंदो का ट्रैक्टर के माधियम से निक्षिन किया आपको वतादे कि ये पूरा वाला का बार ग्रस्त रहता है चुनाव से पहले इस नदी के टटबंदो का अस्ताइन निर्मान आफ़ता प्रबंदन के फंट से करवाया गया था अब जल्द ही नदी में वाल लगाने का काम शुरू किया जाएका सुनने में आया है कि समूचे देश में आज भारतिय जनता पाटी आपातकाल की बरसी को काले दिवस के रूप में मना रही है निश्चित रूप से मनाई है आपका अधिकार है लेकिन फिर बरसी मनानी ही है तो हजारों लोगों की जान जिसमें चली गई उस नोड़बंदी की बरसी भी मनाई है पिर GST जिसमें की व्यापारियों का धंदा चौपट हो गया और उन्होंने मौत को गले लगा लिया उसकी भी बरसी मनाई है फिर तीन किशी कानून जो थोपे गए देश के उपर देश के अनदाताओं के उपर और साथ सा सजादा अनदाताओं ने अपनी जान कवा दी फिर उसकी भी बरसी मनानी चाहिए और अब यागनीपत स्कीम जो जनता के समझ में नहीं आ रही है देश के समझ में नहीं आ रही है युवाओं के समझ में नहीं आ रही है पूरे देश, सेना और युवा शक्ति के लिए जो की खत्रा बन कर उभरी है और इसमें जिस तरह से युवा फ्रस्ट्रेट और डिप्र इस पर लगाया जाता है आपात काल के दौरान तो इस वक्त मोडी सरकार या मोडी के रजीम में जितना जादा पत्रकारों का उत्पीनन हो रहा है इससे पहले कभी देखने को नहीं है काल डूंगी के चकलूवा छेतर में विदरामपूर से दिल धरा देने वाली घटना स्यामने आई है यहां एक बाप ने बेटे कुलाडी से प्रहार कर दिया जिसके बाद आनफार में परिवार जनो द्वारा बेटे को काल डूंगे समधा एक स्वास्ते के इंद्रि लाया गय गटना के वाद थाना अद्यक्ष राजवीर सिंग नेगी के निर्देश में उपनिरिक्षक कमी जोशी द्वारा में पुलिस बल के त्वरित कारवाही करते हुए अभ्यूक नरेंदर परसाद को ग्रफतार करके जेल भेजा गया है नरेंदर परसाद नशे का आदी बताया के समय नरेंद परसाद ने अपने पुत्र अनिल को सराप के नसे में कुल्वाडी से मार दिये जो इस समय आईस्यु में बढ़ती है और जिसकी स्थिधी घंबीर बनी हुए अध्रुक्त नरेंदर परसाद को पुलिस बोरा घ्रतर कर लिया है और बाद मेडिकल इसे मानी न रिपुदमन सिंग रहवत ने कहा कि अपातकाल में तमाम विपक्षिन निताओं को जेल में डाल दिया गया था अकबारों में अंद्रा गांधी के खिलाब कोई खबर ना छबे इसके लिए अकबारों के बिजली कार्दी गई सुदंत्र भारत का यह सबसे काला दिन रहा कि जो इमर्जन्ची इस देश के अंदर लगी थी कॉंग्रेस के द्वारा और 1975 में आपातकाल में जोग दिया गया पूरे देश को कि ताला दिवस के रूप में हम आज धटना को मना रहे हैं और में सबता पूरे देश के अंदर भाती अंदा पाल्टी यह जो धटना घटी देश के अंदर बजबूर किया गया हमारे देश वास्यों को इस प्लक्ष में हम आज ताला दिवस के रूप में मना रहे हैं के दाना द्यातर में श्रधालों की सुरक्षा का मैतुपूर्ण जिम्मा पुलिस की हाथ में रहता है। पुलिस मिशन अपनत्व चला रही है। जनपा चमूली के ग्राम आउली के रहने वाले दिगंबर रावत ने भीती 24 जून को दिल्ली में आज़ित MMA खेल में एक शांदार जीत हासिल की और पूरे देश में हमारे राज़े का नाम रशन किया। दिगंबर रावत ने दिरादून में इस्तित MMA अकेडमी से मार्शल आर्स की दुनिया में कदम रखा। प्रेंका अस्वार श्रीदेव सुमन उत्राखन विश्विध्याले के दिख्षान समारू में गोल्ड मैडल से समानित होगी। रानी खेत में रख्षा संपदा विभाग का उप कारेले का उद्खाटन रख्षार राज्यमंत्री अजयभट ने किया। उन्होंने कहा ये कारेले मील का पत्थर साबित होगा। छाबनी परिशत के लोगों को अपने कारे के लिए बरेली लखनाओ नहीं जाना पड़ेगा। कारेले के खुलने से लोग काफी रहत मिले की। इस दुरान रख्षार राज्यमंत्री अजयभट ने समयुक्त मजिस्टर जया किशन की भी काफी सराना की। मैं माननी केंद्री रख्षाराजे मंत्री आदनी अजयभट जी और हमारे सांचत निमानाजे टम्टाजी का शिद्ध से आभार विक्त करता हूं। आप पूरी कुमाओ जेत्र के जाहे उतराई का ननित उतमशी नगर हो, ननिताल हो, अलमोडा हो, पित्वरागड हो, तमाम जो केंट के जमीन है, इनके समझे तमाम विवादुगर निप्टारा यहीं होगा और रांगित की जन्ता को इसको प्रिशेश पाइदा होने वाला जेजेएम देव रिशी एजुकेशन सुसाइटी तिरादून के आर्थी जल जीवन मिशन पेजल और सचिता विभाग जल शक्ती मंत्राले भारत सरकार द्वारा जल समुदाइक पेजल योजना हर घर जल, संद्रक्षन और समवर्धन कारिक्रम का तिन देश्य कारेशाला म इसी दुरान जब जलादिकारी का वहां श्रीकोट पुल के पास पहुचा तो आम ग्रामिनों ने वहां रोख कर अपनी समस्याओं को जुलादिकारी के समक्ष रखा, मुई छेतर में चल रहे सी जाए कि इस मस्या का निराकरन चलत किया जाएगा, ऐसा जुलादिकारी ने भरोस्त दिलाया यह तूटी जाले तो हमार सारू क्यमार जो जुचा खताम होगेगी, अमार क्यमार जो जुचा इनि जानी स्वनाकी चिलिया थाई यह पिछवड़ी हमारे हाट सब्लब दुव ढूंता ही, और हमारे एक पासमती उग लुगब गदी, सब कोच वोगदी, अब भ ileन मिलो हम यह अभी ड्यम्स आवान। अंतर राष्ट्री द्रक्स दिवस के मौके पर सल्ट पोलस ने मोलेखाल बजार में लोगों को जागरूक हे सब्ता के लोगों को नशे से हूने वाली नुकसान की जानकारी भी ती। नश्र से युवा पीडी को बचाने के लिए सहयोग के अपिल भी की. इसके लिए सब लोगों को हमने आज यहां पर जागरुख किया। रतनगर के कथा व्यास मनु महराज के द्वारा इन दिनों बद्रिनात धाम में भागवत कथा आयुजित की जा रही है। लेकिन भागवत कथा आयोजग को द्वारा देश भर के श्रधालू को ब्रहमित क्या जा रहा है बताया जा रहा है कि आयोजग पिंड़दान और तरपन के नाम पर श्रधालू से वसुली करें हैं मिरी जानकारी के मुताबिक महराज के अनुयाईयो द्वारा श्रधालू से ब्रहम कपाल तीर्थ में पिंड़दान और तरपन के लिए 51 सो रुपे की धनराशी लिजा रही है और श्रधालू से ये का जा रहा है कि उनके पिंड़दान और तरपन ओनलाइन करा जाएगा इस संदर में ब्रहम कपाल तीर् पदरिश पंडा पंच्वाय समिती बरलीनात और देव प्रिया के थिर्थ पुरोहितों के प्रतिनी मंडल ने थाना देश पदरिणात से मिल कर लेखिया दर्श की बद्रनाभ धाम में इन दनों रतन गड़ राइस्तान के मनुसरी महराज की भावत कता का इजन किया जा रहा है और इस कता की दोरान आईजकों द्वारा देजबर से लोगों से आवन किया जा रहा है कि जो बदरनाति सिद ब्रम कपाल धाम है वहाँ पर यदि कोई अपने पुर्वजों के निमित पिनेदान या तरपन करना चाहता है उनसे संपर्क करें और वो जो है उनकी जो आवेजक हैं वो लोग जो है 51 सुरुपी परति व्यक्ति के हिसाब से उनसे पैसे मांग रहे हैं अपना अकाउन नमर दे रहे हैं और वो यह भी कह रहे हैं सरद्वा लोगों से कि उनको जो है इससे समधने वीडियो या एक ऐसे कुछ वी चीज़ें उनको नहीं कराई जाएगी यह बदरिनात में अपनी तरह का यह से पहला ओनलाइन ठागी का मामला है और आज तिर्थ प्रोईतों के परति निजन मर्णा ने थाना द्यक्ष मदरिनात को इस संदर्प में लिखित तहरीर दर्च कराई है और यदि इस पर कारवाई नहीं की गई तो निश्य त्रूप चाने वाले जनवा है तिर्थ सेंटर और टेली मैडिसिन विभाग गया देख्ष मीनु सिंग को अकिल भारते अवर्विग्यान संस्थान रिशिगेस की नहीं निदेशक निव्ट किया गया है शुक्रवार को केंदेश वास्ते मंतराले ने उनकी निवक्ति का आदेश शारी कर दिया है प्रोफेसर सेंटर और टेली मैडिसिन विभाग गया देख्ष के तोर पर काम कर रही है पाल रोग अनुसंधान की छेत्र में प्रॉफेसर मीनु सिंग का विशेष्ट योगदान रहा है उन्होंने खासकर टीवी अस्तिमा और सिस्टिक फाइवरोसिस की छेत्र में उलेखने कारे किया रामनगर के तराई पस्षिमी वन प्रभाग के पत्रामपूर रेंज में गस्त के तरान जंगर में अवेद रूप से लखडी काट रहा एक तशकर को वन कर्मियों ने दबोस्ते हुए उसे कोट में पेश करने की कारवाही की मावले में पत्रामपूर के रेंजर राज कुम में उन्हें एक तशकर को मौके से रफ्तार कर लिया आरोपी लगड़ी तशकर ग्राम तुम्रिया डाम सेकेंड का रहने वाला है और इसके खिलाफ पहले भी विवाग में वन अप्रास सम्मद कई मामले दर्श रेंजर ने बताय की कारवाही की तुरान पांस तशकर मौके से फरार हो गए हैं जिनकी तलाश भी जारी है आज सुबह लगवक पौनी तीन बजे हमारी एक गस्ती दल की टीम तुमडिया बीट में गस्त कर रही थी तब ही उन्हें कुछ मोटर साइक के लोगे चिन दिखाई दिये टायरों के उसका पीछा करते हुए जब यह लोग ग पुने आगे गए तो वहां लगडी काटने की कुछ आवाजे आई और कुछ बोलने की आवाज आई वहां जाके देखा तो यह छे लोग थे जो की उस समय जो है पेड़ काट रहे थे और जैसे हमारी टीम को इन्होंने देखा यह अपना समान लेके भागना सुरू कर दिया इसमें हमने एक छिनदर सिंग पुत्र महिंदर सिंग तो मणय दाब सेकींड को रंगी हातों वहां कि रफतार कर लिया है और इसके साथ साथ ही वहां हमने पांच भाईके बरामत की हैं और जितना जो लगडी थी साल की दो पेड़ थे और एक सागून का पेड़ उसको हमने उत्राखन की तमाम बड़ी खबरों में फिलाल इतना ही बाकी खबरों के लिए देखते रहे हैं पहार टीवी नमस्कार कि अछिए देखते रही हैं आगाया है जड़ी खबरोंbir है तुर अभरों में ग missile एड़ाई लाम जए है तेखते रहीं हैं चाहा ची औरे काऊओ Sa80 ठीकिने की खबरों में जविए्रन ऑलवें झाल